Hello friends, welcome to my new video. So guys, आज की इस video में हम आपको बताएंगे अपने 4G SIM को 5G में कैसे कन्वर्ट करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर आपका मोबाइल कोई भी हो, 4G हो या 4G के फॉर एग्जांपल के आपका कोई मोबाइल हो, जैसे कि सैमसंग का हो, वीवो का हो, ओप्पो का हो या रियलमी हो या रेडमी हो। तो यहाँ पर अगर आपका 4G mobile है और फिर भी आप अपनी सिम को जो है 4G में है तो उसे 5G में कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं दोस्तों, तो video को शुरू से एंड तक देख लीजिए। जैसे कि आपका कोई भी सिम हो, एयरटेल हो या वोडाफोन हो या जियो हो, तो यहाँ पर आपको करना क्या है दोस्तों, तो आप 5G में कैसे कन्वर्ट करेंगे अपने 4G SIM को, ठीक है दोस्तों। तो video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, video अच्छा लगे तो video को लाइक कर देना, ठीक है। और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऑल पर प्रेस कर देना। इतना कर देने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग ओपन करनी है, ठीक है। सेटिंग में जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको सिम कार्ड पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिम सेलेक्ट कर लेना, जो भी आप सिम चला रहे हो। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको न्यू एपीएन को प्लस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको क्या डालना है, यहाँ पर आपको डालना है जियो इंटरनेट, ठीक है। जियो इंटरनेट डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर एपीएन में आपको डालना है jio jio 5G net, okay पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको पोर्ट में डालना है, आपको यहाँ पर आपको यूज़र नेम दे देना है। यूज़र नेम आपको क्या डालना है, यूज़र नेम में आपको डालना है jio, jio 5G। Okay पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है। जो भी आप अपना पासवर्ड डालना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्वर में सेलेक्ट करना है W W W dot jio five G dot C O M, okay पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको सेव कर लेना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर सेव कर लेते हैं तो यहाँ पर जियो इंटरनेट इस पर आपको नीचे वाले पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है चेंज हो जाएगा। हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर अब कोई चीज़ हम जैसे कि चलाते हैं तो यहाँ पर बहुत ही फास्ट चलेगा। देख सकते हैं दोस्तों, अभी देख सकते हैं कितनी फास्ट चल रहा है दोस्तों। कोई भी यहाँ पर आप चलाएंगे ऐप्स को बहुत ही फास्ट चलेगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।